नमस्कार, आप सभी का स्वागत है हमारे इस बुलेटिन में। मैं हूं आपके साथ अंशिका। रुक करेंगे आज की बड़ी खबरों की ओर। केंद्रीय मंत्री अनुराग ठाकुर अपने जिला हमीरपुर और ऊना प्रवास पर दिल्ली से कांगड़ा हवाई अड्डे पर पहुंचे। इस दौरान बीजेपी कार्यकर्ताओं की तरफ से अनुराग ठाकुर का जोरदार स्वागत किया गया। इस मौके पर पत्रकारों से बातचीत के दौरान केंद्रीय मंत्री अनुराग ठाकुर ने कहा कि भारतीय जनता पार्टी कार्यकर्ताओं की पार्टी है। आगे उन्होंने कहा कि संगठन के बल पर ही बीजेपी ने लगातार हमीरपुर क्षेत्र और हिमाचल प्रदेश की चारों सीटों पर दो हज़ार चौदह और दो हज़ार उन्नीस में जीत हासिल की है। उन्होंने कहा कि इस बार के लोकसभा और उपचुनाव को लेकर भी बीजेपी कार्यकर्ताओं ने अपनी कमर कस ली है। साथ ही उन्होंने कहा कि कांग्रेस सरकार की वसूली उनकी सत्ता में आते ही शुरू हो जाती है।
भारतीय जनता पार्टी कार्यकर्ताओं की पार्टी है। संगठन के बल पर हमने लगातार हमीरपुर संसदीय क्षेत्र को और हिमाचल प्रदेश की चारों की चारों सीटें दो हज़ार चौदह दो हज़ार उन्नीस में जीती और इस बार भी कार्यकर्ताओं ने कमर कस ली है कि सारी सीटें लोकसभा की जिताकर नरेंद्र मोदी जी की झोली में डालेंगे। देखिए, कांग्रेस की वसूली उनके सत्ता में आते ही शुरू हो जाती है। ये वसूली टैक्स व्यापारी, आम आदमी, उद्योगपति सबको कांग्रेस की सरकारों में देना पड़ता है, लेकिन मौत के बाद भी कांग्रेस की वसूली जारी रहे, ये भी कांग्रेस ने इस मैनिफेस्टो में स्पष्ट कर दिया है। आपने अपनी मेहनत से जितनी भी कमाई की होगी, कांग्रेस ने अपने मैनिफेस्टो में कहा है कि अब संपत्ति आपकी संतान की नहीं होगी, बल्कि वो अपने वोट बैंक के लिए उन लोगों को बांट देंगे जिनका उस पर कभी हक नहीं था। क्या यही न्याय कांग्रेस का है?
लोकसभा चुनावों में जैसे जैसे राजनीतिक दल अपने अपने प्रत्याशियों की घोषणा करते जा रहे हैं, साथ ही चुनाव प्रचारों में भी तेजी आने लगी है। इसी कड़ी में शिमला संसदीय क्षेत्र से कांग्रेस के विनोद सुल्तानपुरी इन दिनों सिम सिरमौर जिले के प्रवास पर है। रेणुका क्षेत्र के दौरे के बाद सुल्तानपुरी नाहन पहुंचे, जहां उनका पार्टी कार्यकर्ताओं ने जोरदार स्वागत किया। यहां उन्होंने पार्टी के कार्यकर्ताओं के साथ मिलकर चुनावों के लिए योजना पर भी मंथन किया। उनके साथ ही उप मुख्यमंत्री मुकेश अग्निहोत्री भी मौजूद रहे और उन्होंने भी कार्यकर्ताओं का मनोबल बढ़ाया और साथ ही उन्हें चुनावी टिप्स भी दिए। वहीं उप मुख्यमंत्री मुकेश अग्निहोत्री ने मीडिया से बात करते हुए कहा कि शिमला और मंडी लोकसभा सीटों पर कांग्रेस जीत की ओर बढ़ रही है। उन्होंने कहा, सिरमौर में कई क्षेत्रों में लोगों से संवाद किया, जिससे साफ होता है कि लोगों ने कांग्रेस प्रत्याशी को कबूल कर लिया है और सुल्तानपुरी की जीत पक्की है।
इसके बाद।
पार्टी ने विनोद सुल्तानपुरी जी को टिकट दिया है पार्लियामेंट के लिए और शुरुआती दौर में ही स्पष्ट हो रहा है कि सुल्तानपुरी जी की जो गाड़ी है वो दिल्ली की तरफ कूच करने की तैयारी में है, क्योंकि रिस्पांस जो है उम्मीद से कहीं ज़्यादा है। जिस ढंग से लोग मिल रहे हैं, पंचायतों में मिल रहे हैं या रैलियां हो रही हैं या वर्कर्स मीटिंग हो रही है, तो उससे ये ये स्पष्ट हो गया कि कैंडिडेचर की एक्सेप्टेंस जो है सबसे बड़ी बात होती है और इस पार्लियामेंट में इनकी एक्सेप्टेंस एकदम से दिखाई दे रही है।
पूर्व मुख्यमंत्री और नेता प्रतिपक्ष जयराम ठाकुर चंबा जिले के तीन दिन के दौरे पर विधानसभा क्षेत्र डलहौजी से सुंडला पहुंचे। सुंडला पहुंचने पर बीजेपी कार्यकर्ताओं ने उनका स्वागत किया। आपको बता दें कि जयराम ठाकुर चंबा जिले में पिछले तीन दिनों से कांगड़ा चंबा लोकसभा सीट के बीजेपी प्रत्याशी राजीव भारद्वाज के लिए चुनाव प्रचार कर रहे हैं। इस दौरान उन्होंने कहा कि जगह जगह पर बीजेपी के पन्ना प्रमुख सम्मेलनों में भी भाग लिया। वहीं सुंडला में पन्ना प्रमुख सम्मेलन का भी आयोजन किया गया। उनके साथ राजीव भारद्वाज के अलावा डलहौजी विधानसभा क्षेत्र के विधायक डी एस ठाकुर भी मौजूद रहे। पन्ना प्रमुख कार्यक्रम के दौरान उन्होंने कार्यकर्ताओं से दो हज़ार चौबीस के लोकसभा चुनाव के लिए बीजेपी को किस तरह से बढ़त दिलानी है उसके बारे में कार्यकर्ताओं को जागरूक किया। सिरमौर में भारतीय जनता पार्टी संसदीय क्षेत्र प्रभारी और पूर्व मंत्री सुखराम चौधरी का बयान सामने आया है। बता दें कि सुखराम चौधरी ने कहा कि रेणुका विधानसभा क्षेत्र में प्रदेश के उप मुख्यमंत्री मुकेश अग्निहोत्री ने प्रदेश के लोगों को गुमराह करने का प्रयास किया है। उप मुख्यमंत्री ने कहा कि भारतीय जनता पार्टी नारी का सम्मान करना नहीं जानती, लेकिन प्रदेश में पंद्रह महीने से अधिक समय से कांग्रेस सरकार को बने हुए हो गया।
मिलेगा। भारतीय जनता पार्टी कहती नहीं। रेणुका विधानसभा क्षेत्र में खाला क्यार में प्रदेश के आदरणीय उप मुख्यमंत्री मुकेश अग्निहोत्री जी ने प्रदेश के लोगों को गुमराह करने का प्रयास किया है। उन्होंने कहा है कि भारतीय जनता पार्टी नारी का सम्मान करना नहीं जानती। मैं उनसे पूछना चाहता हूं, प्रदेश में पंद्रह महीने से अधिक समय हो गया आपकी सरकार को बने का। आपने जब पिछला विधानसभा का चुनाव लड़ा, आपने अपनी प्रथम गारंटी में ये कहा था कि अठारह साल से साठ साल की सभी महिलाओं को हम पंद्रह सौ रुपये प्रति महीना देंगे। कि सरकार बने को पंद्रह महीने हो गए।
आपने दो बजट पेश कर दिए, दोनों बजटों में आपने नारी सम्मान निधि की कोई बात नहीं की। ये घोषणा करने के लिए।
शिमला में कांग्रेस के घोषणा पत्र को लेकर बीजेपी लगातार हमलावर है। बता दें कि बीजेपी विधायक रणधीर शर्मा ने एक बार फिर से कांग्रेस पर निशाना साधा है। बीजेपी विधायक रणधीर शर्मा ने कांग्रेस के घोषणा पत्र को अंग्रेजों की फूट डालो राज करो नीति से प्रभावित बताया है। उन्होंने कहा कि कांग्रेस का घोषणा पत्र असमानता पैदा करने वाला है।
और उनके गठबंधन द्वारा जारी घोषणा पत्र जहां अल्पसंख्यक तुष्टीकरण की नीति पर आधारित है, वहीं इस घोषणा पत्र में कम्युनिस्टों के माओवाद की झलक भी दिख रही है। उनके घोषणा पत्र में जहां जातिगत सर्वेक्षण की बात की गई है, जातिगत गणना की बात की गई है, वहीं सामाजिक आर्थिक सर्वेक्षण की भी बात की गई है। और घोषणा पत्र में उन्होंने कहा है कि इस सामाजिक आर्थिक सर्वेक्षण के आधार पर हम इस देश के लोगों की संपत्ति का सर्वेक्षण करेंगे।
शिमला में कांग्रेस के कार्यकारी अध्यक्ष संजय अवस्थी ने बीजेपी के आरोपों पर पलटवार किया है और बीजेपी को नसीहत देते हुए कहा कि जिसके घर शीशे के हों वो दूसरों पर पत्थर नहीं मारते। उन्होंने कहा कि बीजेपी मुद्दा विहीन पार्टी बन चुकी है और इन चुनावों में बीजेपी के पास कोई मुद्दा नहीं है।
इसी हफ्ते हमारे उम्मीदवारों की घोषणा हो जाएगी और हम पहले ही चुनावी मैदान में हम कूद चुके हैं और हम एकजुट होकर चुनाव लड़ने के लिए जो हमने रोड मैप बनाया है उस पर हमने कार्य करना शुरू कर दिया है।
सर, वहीं पर आपने एकजुटता की बात की, जो बागी हैं उनकी वापसी को लेकर।
नहीं, जो बहुत से लोग जो है वो आना चाह रहे हैं और उनके लिए उनका स्वागत है, उनके लिए दरवाजे खुले हैं। और जहां तक माननीय गंगूराम जी की बात आपने जिक्र किया तो वो कोई उसमें कोई कंट्रोवर्सी की बात नहीं है। एक ये प्रक्रिया से गुजरना पड़ता है और वो क्योंकि वो उस दिन खुद आए, बैठक में शामिल हुए, लेकिन और उन्होंने अपने।
सोलन में लोकसभा चुनावों के लिए पहला पूर्वाभ्यास का आयोजन किया गया। बता दें कि आगामी लोकसभा चुनावों को निष्पक्ष पारदर्शी करवाने के लिए निर्वाचन आयोग की तरफ से तैयारियां शुरू कर दी गई हैं। चुनावों को लेकर विधानसभा क्षेत्र में लगे कर्मचारियों का पूर्वाभ्यास भी कराया गया।
क्या रहता है क्या?
लोकसभा चुनाव के लिए कर्मचारियों की नियुक्ति कर दी गई है, प्रिजाइडिंग ऑफिसर्स और पोलिंग ऑफिसर्स की। हमारी रैंडमाइजेशन उन्नीस अप्रैल को हुई थी। उसके बाद जो, जो हमारे कर्मचारी है, करीब पैंतीस सौ कर्मचारियों की ड्यूटी जिला सोलन में लगाई गई है। पच्चीस अप्रैल को सोलन और कसौली की रिहर्सल, पहली रिहर्सल होगी। छब्बीस तारीख को अर्की और दून असेंबली सेगमेंट में रिहर्सल होगी और सत्ताईस तारीख को नालागढ़ में पहली रिहर्सल होगी। जैसे मैंने बताया कि तीन हज़ार पाँच सौ सोलह कर्मचारियों को लगाया गया है।
शिमला में निर्दलीय विधायकों के इस्तीफे के मामले में हिमाचल उच्च न्यायालय में सुनवाई हुई, जिसमें याचिकाकर्ता पक्ष की ओर से कोर्ट में अपनी दलीलें पेश की गईं।
दलीय विधायकों के मध्य में है, परंतु जनता की जानकारी के लिए आपके माध्यम से हिमाचल वासियों की और देशवासियों की जानकारी के लिए जो न्यायालय की प्रोसीडिंग्स में आज जो इंडिपेंडेंट एम एल एज हैं उनके एडवोकेट ने अपने आर्गुमेंट्स कंप्लीट किए और माननीय स्पीकर जी की तरफ से आर्गुमेंट्स अभी चल रहे हैं। तो मामले की कार्रवाई है मंगलवार, आने वाले मंगलवार को सवा चार बजे पुनः शुरू होगी, जहां माननीय स्पीकर साहब के अधिवक्ता महोदय अपनी आर्गुमेंट्स, अपनी दलीलें रखेंगे। इसमें कोई किसी प्रकार का कोई निर्देश नहीं, सिंपल एडजर्नमेंट हुई है, परंतु एक जनमानस में प्रश्न आवश्यक खड़ा है और ये प्रश्न कंटिन्यूअसली सारे पूछ रहे हैं कि जो इंडिपेंडेंट विधायक हैं वो क्यों इस्तीफा देंगे।
और फिलहाल इसी के साथ इस बुलेटिन में इतना ही। मुझे दीजिए इजाजत, नमस्कार।